बीजेपी के वरिष्ठ नेता सुब्रमण्यम स्वामी अपने बयानों को लेकर एक बार फिर सुर्खियों में हैं। उन्होंने दावा किया है कि कतर से आठ पूर्व नौसैनिकों की रिहाई के पीछे पीएम मोदी का कोई रोल नहीं है। उन्हें बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान की मदद से छुड़ाया गया है। हाल ही में भारत सरकार ने कतर में मौत की सजा पाए आठ पूर्व भारतीय नौसेना अधिकारियों की सकुशल घर वापसी सुनिश्चित कराई है। पहले इन पूर्व नौसैनिकों की सजा घटाई गई, उसके बाद इन्हें रिहा कर दिया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए अजीत डोभाल की इसके लिए जमकर तारीफ़ हो रही है। हालाँकि सुब्रमण्यम स्वामी ने इसमें शाहरुख खान वाला एंगल खोल लिया है, जो न सिर्फ़ अजीब है बल्कि हास्यास्पद भी है। असल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने बताया कि अगले दो दिनों में वो यूएई और कतर के दौरे पर रहेंगे। इस दौरान वो कई कार्यक्रमों का हिस्सा बनेंगे और इन दोनों देशों के साथ भारत के द्विपक्षीय रिश्तों में भी मजबूती आएगी। पीएम मोदी ने बताया कि पीएम बनने के बाद यह उनका यूएई का सातवां दौरा होगा, जो भारत यूएई की दोस्ती की महत्ता की तरफ़ इशारा करता है। उन्होंने कहा कि वो अपने भाई राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद से मिलने के लिए उत्साहित है। पीएम मोदी ने यह भी बताया कि उन्हें यूएई के पहले हिंदू मंदिर के उद्घाटन का भी सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। अबू धाबी में एक कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतीय समुदाय से भी मुलाकात करेंगे। दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट्स समिट डब्ल्यूजीएस में भी उन्हें हिस्सा लेना है और साथ ही दुबई के शासक एच एच शेख मोहम्मद से भी मुलाकात करनी है। साथ ही उन्होंने कतर के अमीर तमीम बिन हमाद अल थानी से मुलाकात को लेकर भी बात की और कहा कि उनके तहत कतर अत्यधिक विकास कर रहा है। इस ट्वीट की रिप्लाई में सुब्रमण्यम स्वामी टपक पड़े और लिखा, मोदी को अपने साथ सिनेमा स्टार शाहरुख खान को लेकर कतर जाना चाहिए। जब केंद्रीय विदेश मंत्रालय एमईए और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए कतर के शेखों को मनाने में विफल हो गए, तब मोदी ने शाहरुख खान से विनती की कि वो हस्तक्षेप करे। इसके बाद हमारे पूर्व नौसेना अधिकारियों की रिहाई के लिए कतर के शेखों के साथ एक बहुत ही खर्चीली डील हुई। सुब्रमण्यम स्वामी का यह दावा हैरान करने वाला है, क्योंकि शाहरुख खान का इस मामले से कोई लेना देना नहीं है। कतर ने इन कैदियों को काउंसलर एक्सेस मुहैया कराया था और भारतीय दूतावास ने उनकी मदद की। भारतीय नौसेना और विदेश मंत्रालय ने मामले में कानूनी पहलुओं को समझा। कतर के सर्वोच्च न्यायालय में अपील की तैयारी की गई। कूटनीतिक रास्ते से यह जीत मिली। सुब्रमण्यन स्वामी अक्सर अजीबो गरीब दावे करके हास्य का पात्र बनते रहते हैं। हालाँकि ऐसा पहली बार नहीं है, सुब्रमण्यम स्वामी ने अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ ऐसा बोला हो। इससे पहले भी वे ऐसे बयान दे चुके हैं। हाँ, एक बात तो ज़रूर है कि लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस नेताओं को खुश करने वाला बयान दे रहे हैं। ऐसे में क्या कहना है आपका, इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।